So hello friends, welcome back again with a fresh new video. आपको ये पता होगा कि मैंने अपना height को 18 साल के बाद बढ़ाया है। कितना बढ़ाया है? 10 Inches बढ़ाया है। एंड अगर आप इस चैनल में न्यू हो तो आपको एक चीज़ कहना चाहता हूँ, ये चैनल स्पेशली height growth के लिए है। Height growth करना है, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियोस को देखो एंड उससे आपको बहुत फायदा होगा। हजारों बच्चों ने मेरा चैनल को देखकर अपना height को बढ़ाया है, आप भी बढ़ा सकते हो। सो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब करो। तो मैंने height बढ़ाने के लिए क्या कुछ नहीं किया है। मेरा height बहुत ही शॉर्ट था एंड जो चीज़ आप कर रहे हो मैं वो सब कर चुका था, वो भी 100% प्रॉपर तरीके से, लेकिन मुझे फ़ायदा नहीं हुआ। आप लोग क्या कर रहे हो? तड़ासना, ठीक है, सूर्य नमस्कार, various types of stretching exercises, hanging, running कर रहे हैं, स्विमिंग कर रहे हैं, साइकिलिंग कर रहे हैं। तो हर कोई अलग-अलग चीज़ पे लगा हुआ है। कोई साइकिलिंग तो साइकिलिंग किए जा रहा है यार, कोई हैंगिंग तो हैंगिंग किए जा रहा है, दिन में 5 घंटा हैंगिंग कर रहा है, कोई स्किपिंग कर रहा है तो डेली 10,000 स्किपिंग कर ले रहा है, ठीक है, कोई वॉकिंग कर रहा है तो डेली 20 किलोमीटर चल ले रहा है भाई, ठीक है। तो किसी चीज़ का कोई ठिकाना नहीं है, बस कर रहे हो। उसने बोला कि दौड़ना है तो कितना दौड़ना है, क्यों दौड़ना है यार, मुझे दौड़ना है भी नहीं है, वो आपको पता नहीं, बस दौड़ने बोला या दौड़ जाना है, आंख बंद के दौड़ते रहो, फिर बाद में क्या होता, कुछ होता नहीं है। सो आप जैसे कर रहे हो, मैं भी कर चुका था, मैंने भी तड़ासना किया, स्ट्रेचिंग किया, रनिंग किया, स्विमिंग किया, साइकिलिंग किया है, ठीक है। इससे क्या होता है, आपका कार्डियोवास्कुलर हेल्थ थोड़ा अच्छा होगा, आपका बॉडी का फ्लेक्सिबिलिटी थोड़ा अच्छा होगा एंड height बढ़ाने के लिए जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर है ह्यूमन growth hormone, ये थोड़ा बहुत बूस्ट होगा। ये भी डिपेंड करता है कि आप साइकिलिंग कैसे कर रहे हो, किस तरीके से कर रहे हो, खाली पेट कर रहे हो कि कुछ खा के कर रहे हो, आप रनिंग कैसे कर रहे हो, पूरा दिन क्या कर रहे हो। कोई कोई रनिंग करके थोड़ा बहुत गेन कर लेता है, ये डिपेंड करता है कि आप पूरा दिन क्या कर रहे हो। स्विमिंग कर रहे हो तो उसके साथ क्या कर रहे हो, क्या खाना खा रहे हो, स्लीप कितना है, हर एक चीज मैटर करता है। तो आप जो चीज कर रहे हैं, मैं ऑलरेडी कर चुका हूं ये सब, लेकिन मैं ये नहीं कर रहा हूं कि आपका स्विमिंग खराब है, रनिंग करना खराब है, हैंगिंग करना खराब है। देखो ये सब पर्टिकुलर एक्सरसाइज क्या करता है, आपका बॉडी का फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है एंड आपका कार्डियोवास्कुलर फिटनेस पे ज्यादा ध्यान देता है। ये ग्रोथ पे उतना ज्यादा फोकस्ड नहीं है, ग्रोथ पे उतना ज्यादा फोकस्ड नहीं है। मैंने जब स्टार्ट किया वेट ट्रेनिंग करना, वेट ट्रेनिंग मतलब क्या, मैं जिम नहीं जा रहा था, मैं घर पर पुशअप्स लगाना स्टार्ट किया, पुलअप्स लगाना स्टार्ट किया, स्क्वाट्स लगाना स्टार्ट किया, लंजेस लगाना स्टार्ट किया, ठीक है, फिर सिटअप्स ये सब करना स्टार्ट किया, फिर लेग रेजेस करना स्टार्ट किया। तो आस्ते आस्ते यार बहुत कुछ चेंज होने लगा। स्टार्टिंग में क्या था, मैं 1 से 2 पुशअप्स लगा पाता था, पुलअप्स एक भी नहीं लगता था। हाँ, उठा बैठी लगा लेता था बिकॉज पतला दुबला था तो उठा बैठी हो जाता था।
एंड जब इसके साथ साथ मैंने प्रॉपर डाइट लेना स्टार्ट किया, हाई प्रोटीन डाइट, एंड पतला दुबला था, तो क्या मुझे गेन करने के लिए ज़्यादा कैलोरीज इंटेक करना था, तो मैंने स्टार्ट किया कैलोरिक सरप्लस डाइट। जितना मेरा मेंटेनेंस कैलोरी है उससे मैं 500 कैलोरी ज़्यादा खा रहा था पर डे। पर डे मैं ट्राई करता था कि एटलीस्ट 150 ग्राम्स ऑफ प्रोटीन लेना है एनी how. And यहाँ पे मेन फैक्टर प्ले करता है आपके पास कितना पैसा है नहीं है। मेरे पास भी बजट था नहीं, लेकिन मैं पढ़ाई में अच्छा था, तो मैं क्या करता था कि 5-6 बच्चा को ट्यूशन पढ़ा देता था, तो वहाँ से मुझे 3000 4000 मिल जाता था, जिसे मैं अपना डाइट पे इन्वेस्ट करता था। तो इसी तरीके से आपको ये ध्यान रखना कि मैं क्या खा रहा हूं सबसे पहली बात। एंड ग्रोथ फोकस एक्सरसाइज करना, किससे ग्रोथ होता है आपका? वेट ट्रेनिंग करने से आपका ग्रोथ होता है, बिकॉज इससे आपका मसल मास बढ़ेगा। जैसे ही मसल मास बढ़ेगा आप में ताकत बढ़ेगा। एंड जब आप में ताकत आएगा, आपका शरीर में ताकत आएगा, तो आप बहुत सारे एक्सरसाइजेस कर पाएंगे। आप लोग तड़ासना, स्ट्रेचिंग, रनिंग क्यों करते हो? बिकॉज आपके अंदर उतना ज्यादा दम नहीं है कि एट अ टाइम 20 पुलअप्स लगा लो, ठीक है, 50 पुशअप्स लगा लो। आप वीक हो एंड आप में जो वीकनेस है, मसल में स्ट्रेंथ नहीं है, बॉडी में जान नहीं है, तो आपके लिए बचा क्या? रनिंग करना ही बचा। आप हमेशा इजी ऑप्शन खोज रहे हैं, इजी ऑप्शन। मैंने भी सबसे पहली बात इजी ऑप्शन ही खोजा था कि चलो रनिंग करता हूं, लटकना स्टार्ट करता हूं, थोड़ा स्ट्रेचिंग कर लेता हूं, थोड़ा प्राणायाम कर लेता हूं। हाँ, ये सब अच्छा एक्सरसाइज है, आपको हर चीज करना चाहिए। मैं अभी भी स्ट्रेचिंग करता हूं, अभी भी करता हूं, तड़ासना अभी भी करता हूं, लेकिन यार वेट ट्रेनिंग के साथ, बिकॉज स्ट्रेंथ के साथ साथ फ्लेक्सिबिलिटी इंपॉर्टेंट है, कार्डियोवास्कुलर हेल्थ इंपॉर्टेंट है, लेकिन स्ट्रेंथ ट्रेनिंग अगर आप करेंगे तो आपका कार्डियोवास्कुलर हेल्थ भी अच्छा होगा, फ्लेक्सिबिलिटी भी इंप्रूव होगा। लेकिन उसको और ज्यादा इंप्रूव करने के लिए कभी-कभार आप रनिंग, साइकिलिंग, स्विमिंग इसको करिए, कभी-कभार स्ट्रेचिंग करिए। इससे क्या होगा, आप फिट एंड हेल्दी रहेंगे। लेकिन, लेकिन आपको ग्रोथ फोकस्ड एक्सरसाइजेस ज्यादा करना है, दैट इज वेट ट्रेनिंग। चाहे घर पर करो, चाहे आप जिम जाके करो, प्रॉपर टेक्निक से करना स्टार्ट करो। ज्यादा हैवी पहले से स्टार्ट मत करो, आस्ते आस्ते स्ट्रेंथ गेन होने दो। देखना जैसे तुम्हारा स्ट्रेंथ गेन होगा तुम पुलअप्स लगा पाओगे, पुशअप्स लगा पाओगे, फिर आस्ते आस्ते और भी जो अदर एक्सरसाइजेस है जो तुम्हें अभी टफ लगता है वो तुम करना स्टार्ट कर दोगे, बिकॉज तुम्हारा बॉडी में जब जान आएगा ना तो बहुत कुछ ईजी हो जाएगा, ठीक है। साथ में 5-10 मिनट स्ट्रेचिंग करो, थोड़ा रनिंग कर लो, ये तुम्हारे लिए एनफ है। कभी कभार, अ, प्राणायाम कर लो, तब जाके तुम्हारा ग्रोथ होगा। इसी तरीके से मेरा ग्रोथ हुआ है, आपका भी ग्रोथ होगा। अपना बॉडी को पहचानो, बार बार कह रहा हूं, अपना बॉडी को पहचानो कि बॉडी में मसल मास कितना है, स्ट्रेंथ कितना है, फैट परसेंटेज कितना है, कुछ अंदर में प्रॉब्लम है या नहीं है। अगर किडनी में प्रॉब्लम है तो उसके लिए प्रिकॉशन लो, अगर डाइजेशन अच्छा नहीं है उसके लिए प्रिकॉशन लो। अपना बॉडी का स्टेटस को जानो कि यार मेरे अंदर क्या प्रॉब्लम है, पहचानो। पहचान नहीं पा रहे हो, height growth करने में प्रॉब्लम हो रहा है, फिर तुम मेरे से ट्रेनिंग ले सकते हो। मैं height बढ़ाने के लिए ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोवाइड करता हूँ, उसके लिए तुम मेरा मेल आईडी पे जरूर कांटेक्ट करना। ट्रेनिंग का फीस बहुत ही कम है, आप इजीली अफोर्ड कर सकते हैं। एंड ट्रेनिंग प्रोवाइड किया जाता है through WhatsApp chat facility. And सबसे बड़ा फायदा क्या है कि आप मेरा गाइडेंस पर रहेंगे, क्या करना नहीं करना, क्या गलती कर रहे हो, क्या सही करना है, हर चीज़ मैं चेक करूंगा। At the end of every week मैं ट्रैक करता हूं कि तुम्हारा प्रोग्रेस क्या है, नेक्स्ट क्या करना है, ठीक है। तो उसके लिए मेल आईडी पे जरूर कांटेक्ट करना। सो, यही बार बार कहना चाहता हूं कि इन एक्सरसाइजेस पे ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट ना करके इससे भी बेहतर एक्सरसाइजेस करो एंड उसके सराउंडिंग इनको ऐड करो, अपना एक वर्कआउट रूटीन बनाओ। एंड जैसे कि सेवन डेज होता वीक में, तो प्लान बनाओ कि तीन दिन मैं इसे करूंगा, दो दिन उसे करूंगा, एक दिन इसे करूंगा, बस इस तरीके से फुल वीक में हर एक चीज़ रहना चाहिए ताकि तुम्हारा ग्रोथ हो। एंड उसके साथ साथ ट्रैक करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आज आप कितना कर रहे हैं, नेक्स्ट वीक आपको क्या करना है, कितना हुआ, हर एक चीज आपको ट्रैक करना है, तभी जाके आपका ग्रोथ होगा, ठीक है। तो वीडियो को एंड करना चाहता हूं, मिलता हूं नेक्स्ट एक जबरदस्त वीडियो के साथ। Until peace, bye, take care, love you.